Hello friends, welcome to my channel Eduphile. आज की इस वीडियो में हम लोग particle in one D box problem को सॉल्व करेंगे, साथ ही साथ हम लोग इसके wave function और एनर्जी को भी सॉल्व करेंगे और इसके wave function को प्लॉट करेंगे स्टेप बाय स्टेप। तो इस वीडियो को आप लोग एंड तक देखिएगा क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है और इसके क्वेश्चन कैसे बनते हैं कंपटीशन में, इसको भी हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे एक particle in one D box को समझते हैं, ये क्या होता है। तो particle in one D box का मतलब क्या होता है? देखिए, particle in one D box का मतलब ये होता है कि जैसे मान लीजिए हमारे पास कोई particle है और वो कन्फाइंड है, केवल वो एक ही एक्सिस पे मूव कर सकता है। मान लेते हैं चलिए एक्स, एक्स एक्सिस, केवल एक्स एक्सिस की तरफ ही मूव कर सकता है वो। तो इस तरह के particle को हम कहते हैं particle in one D box. क्या कहते हैं? Particle in one D box. केवल एक ही एक्सिस की तरफ जब वो कंफाइंड होता है particle, तो हम उसको कहते हैं particle in one D box. Actual में कोई बॉक्स नहीं होता है, ये हम एज्यूम करते हैं कि वन डी box होता है और particle हमारा मूव करता है। Particle in one D box का मतलब ये होता है कि particle एक एक्सिस की तरफ मूव कर रहा है, ये होता है। तो हमने यहाँ पे एक particle को लिया है जो कि वन dimensional box में है, जिसकी लेंथ है एल, मतलब x is equal to zero to L है, तो इसकी लेंथ कितनी होगी बॉक्स की, एल होगी। अब पोटेंशियल फंक्शन जो होगा यहाँ पे v is equal to zero होगा इनसाइड द box, और अगर हम बात करें एनीवेयर, मतलब कि बाउंड्री पे बात करें तो वहां पे पोटेंशियल इंफिनिटी होगा। ये दो कंडीशन आप याद रखिएगा, जीरो इनसाइड और आउटसाइड या फिर बाउंड्री पे इंफिनिटी होता है पोटेंशियल। अब schrodinger equation क्या होता है आपको पता है। schrodinger equation होता है del two psi upon del x square plus two m divided by h cut square E minus V, sorry E minus V psi is equal to zero. ये आपका schrodinger equation होता है। इनसाइड द box के लिए v is equal to होता है जीरो, तो यहाँ पे हो जाएगा del two x psi del square plus two m by h cut square E psi is equal to zero. ये तो ये हमारा schrodinger equation है इस particle के लिए जो अंदर बॉक्स के मूव कर रहा है। अब two m by H, two m by h cut square E को हम लिख देंगे के स्क्वायर, यहाँ पे सिंपली हम मान लेंगे के स्क्वायर बराबर two M E by h cut square. अब देखिए इस तरीके का डिफरेंशियल इक्वेशन का जो सोल्यूशन होता है इसको हम इक्वेशन वन कह देंगे। इस तरीके के डिफरेंशियल इक्वेशन का सोल्यूशन जो होता है उसका एक खास पैटर्न होता है, वो होता है साई इज इक्वल टू, मतलब इसका solution A cos k x plus B sine k x, ये इसका सोल्यूशन इक्वेशन टू इसको हम कह देंगे। अब आगे कैसे सॉल्व करना है चलिए इसको देखते हैं। तो देखिए यहाँ पे अब हम लोग तो ये wave function निकाल चुके हैं, अब हम ए और बी की वैल्यू को फाइंड करेंगे, यानी कि wave function के सोल्यूशन को अच्छे से फाइंड करना चाहते हैं। तो उसके लिए हम बाउंड्री कंडीशन पे देखेंगे कि बाउंड्री पे wave function क्या होता है। तो देखिए बाउंड्री मतलब x is equal to zero, यही तो बाउंड्री है, और एक x is equal to L है। तो पहले x is equal to zero boundary पे देखते हैं क्या होता है। देखिए x is equal to zero पे क्या होगा, ये हमारा जो particle होगा वो नहीं पाया जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे बाउंड्री पे कहाँ जा सकता है particle, नहीं जा सकता। तो इसीलिए बाउंड्री पे प्रोबेबिलिटी क्या होगी particle के फाइंड करने की, वो जीरो होगी। तो दैट मीन्स wave function भी क्या होगा, जीरो होगा बाउंड्री पे। भाई प्रोबेबिलिटी जब जीरो होगी तो wave function भी क्या होगा, बाउंड्री पे जीरो होगा। तो साई इज इक्वल टू जो हमारा आया था a cos k x plus b sine k x, इस इक्वेशन का सोल्यूशन, मतलब इस particle का सोल्यूशन जो आया था डिफरेंशियल इक्वेशन से, वो यहाँ पे क्या हो जाएगा, साई इज इक्वल टू जीरो हो जाएगा। लिख दिया ए कॉस के एक्स, मतलब एक्स के यहाँ पे जीरो रखिए तो ए कॉस जीरो हो जाएगा।
और प्लस बी साइन यहाँ पे भी एक्स के यहाँ पे जीरो, तो बी साइन जीरो ये भी हो गया। तो अब कॉस जीरो की वैल्यू वन होती है, तो यहाँ पे ये ए हो जाएगा और ये आपका बी साइन जीरो यानी जीरो हो जाएगा साइन जीरो की वैल्यू। तो A is equal to zero, ये कंडीशन आप याद रखिएगा। ए की वैल्यू तो जीरो हमें मिल गई। अभी बी की वैल्यू भी हमें चाहिए, तो बी की वैल्यू को कैसे निकालेंगे, इसको चलिए देखते हैं आगे। तो हम इसको साई इज इक्वल टू इसको लिखेंगे जब यहाँ पे फिर से एक बार wave function को, तो ए यहाँ पे जीरो पुट कर देंगे। तो जीरो पुट करेंगे तो क्या हो जाएगा कि ये कॉस वाला टर्म ही गायब हो जाएगा। तो क्या बचेगा, psi is equal to B sine k x. ये आ गया simple, A is equal to zero put करने पे इक्वेशन टू है ये हमारा। तो psi is equal to B sine k x ये हमारा आया है। अब हम सेकंड बाउंड्री कंडीशन देखेंगे। सेकंड बाउंड्री कंडीशन है x is equal to L पे क्या होगा, साई इज इक्वल टू जीरो होगा, क्योंकि भाई यहाँ पे भी बाउंड्री है तो यहाँ भी particle नहीं पाया जाएगा, तो that means wave function zero. तो यहाँ पे आप जीरो रखिए तो बी साइन के यानी कि ये आपका क्या हो जाएगा, जीरो ही हो जाएगा अल्टीमेटली, भाई साइन के एक्स जीरो हो जाएगा। तो यहाँ सॉरी ये जीरो नहीं होगा, ये एल होगा। तो साइन के और एक्स के यहाँ पे क्या होगा, एल होगा। साई जीरो हुआ ना, एक्स नहीं जीरो हुआ, एक्स तो आपका एल है ना, ये तो एक्स एल है। तो अभी देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, sine k L is equal to zero हो जाएगा, बी हमारे यहाँ पे डिनोमिनेटर में चला गया। तो अब यहाँ पे जीरो किसमें होता है, साइन में जीरो किसकी वैल्यू होती है, वो होती है एन पाई की वैल्यू। तो यहाँ पे एन क्या है, one two three dot dot, मतलब वन पाई है, टू पाई है, थ्री पाई है साइन में, तो उसकी वैल्यू क्या होती है, जीरो। तो ये साइन एन पाई के इक्वल आएगा जीरो, जीरो को हम साइन एन पाई लिख सकते हैं। अब साइन दोनों तरफ है, रिमूव हो जाएगा, तो k L is equal to हो जाएगा एन पाई। के की वैल्यू आप सॉल्व करना चाहेंगे तो n pi divide by L हो जाएगा। ये के की वैल्यू हमने निकाल ली, इस के की वैल्यू, के की वैल्यू निकालना जरूरी था, तो ये के की वैल्यू आपने निकाल ली, इसको भी आप ब्रैकेट में लिख दीजिए। अब इस wave function को लिखिए आप। wave function है हमारा साई, wave function का ही तो सोल्यूशन निकालना चाहते हैं आप। Psi is equal to B sine और के के यहाँ पे क्या लिखेंगे, एन पाई एल। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ n pi divide by L into x, इसको आप कर दीजिए ब्रैकेट में। तो ये है आपका wave function का सोल्यूशन। लेकिन अभी भी हमें क्या नहीं पता है, अभी भी हमें बी की वैल्यू नहीं पता है, और इसको हम कह देते हैं इक्वेशन थ्री। तो wave function का सोल्यूशन तो आ ही गया है, केवल हमें बी की वैल्यू नहीं पता है। तो इससे पहले हम wave function का सोल्यूशन निकालें, उससे पहले हम लोग एनर्जी कितनी है ये निकाल लेते हैं। तो एनर्जी को निकालने के लिए आपने जो यहाँ पे two m E by h cut square माना था के स्क्वायर, इसी को हम लेते हैं। तो इसको चलिए लेके हम लोग एनर्जी की वैल्यू को सॉल्व करते हैं, देखते हैं क्या आता है। तो हमने लिया है k square is equal to two m E by h cut square, यही तो लिया था। देखिए तो एनर्जी क्या हो जाएगा, एनर्जी हो जाएगा h cut square k square by two m. अब के की वैल्यू जो आपने निकाली थी यहाँ पे पुट कर दीजिए यहाँ पे, तो एनर्जी इज इक्वल टू हो जाएगा एच कट स्क्वायर और के की वैल्यू हो जाएगी n square pi square by L square. यहाँ पे मैं लिखूंगा पाई स्क्वायर और एन स्क्वायर को मैं यहाँ लिख देता हूँ और डिवाइड बाई एल स्क्वायर लिखूंगा और यहाँ पे टू एम को भी मैं लिख देता हूँ। तो ये आपकी एनर्जी आ गई, इसको आप याद रखिएगा। और यहाँ पे मैं ई एन डिनोट करूँगा एनर्जी को ई एन से। तो ये हमने एनर्जी निकाल ली है।
इस क्वेश्चन के लिए। अब यहाँ पे कभी-कभी एग्जाम में कैसे क्वेश्चन आते हैं पूछ लेता है, या फिर कंपटीशन में पूछ लेता है कि ग्राउंड स्टेट की एनर्जी निकालिए, what is the ground state energy. One D box problem है और ग्राउंड स्टेट की एनर्जी निकालिए। तो ग्राउंड स्टेट की एनर्जी निकालने के लिए आप N is equal to one put करेंगे, तो ई एन यहाँ पे क्या हो जाएगा, ई एन की जगह पे ई वन लिख दीजिए आप, और यहाँ पे H cut square pi square और divided by two M L square, यहाँ पे वन रख दिया गया बस। तो एक्साइटेड, फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट की भी पूछ सकता है, एफ से फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट की पूछ सकता है एनर्जी। तो उसके लिए आप एन इज इक्वल टू क्या रखेंगे, टू रखेंगे, तो ई टू हो जाएगा वो, और यहाँ पे आपका टू का स्क्वायर होगा एन की जगह पे, तो फोर एच कट स्क्वायर और यहाँ पे हो जाएगा pi square divided by two M L square. तो ये आपका फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट का। तो आपको एनर्जी तो निकल, निकल, निकल गया आना निकालना। अब हमें यहाँ पे wave function का सोल्यूशन निकालना है, बी की वैल्यू निकालनी है। बी क्या होता है, देखिए ये wave function हमारा लिखा हुआ है, बी जो है वो है नॉर्मलाइजेशन फैक्टर या नॉर्मलाइजेशन कांस्टेंट। तो इसकी वैल्यू कैसे निकालते हैं इसको आप देखिए, कैसे हम निकालें बी की वैल्यू। तो बी की वैल्यू को निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हम जानते हैं कि प्रोबेबिलिटी जो होती है वो होती है psi psi star d x is equal to one, ये है नॉर्मलाइजेशन की कंडीशन। तो इस तरीके से हम निकालेंगे। अब देखिए ये साई है, अब साई स्टार भी यही होगा क्योंकि यहाँ पे कोई आई टर्म नहीं है, आयोटा टर्म नहीं है। अगर आयोटा टर्म होता तो निगेटिव हो जाता, तो यहाँ पे कोई आयोटा टर्म नहीं है, रियल है, तो इसीलिए ये भी साई और साई स्टार दोनों बराबर होंगे। तो इसको दो बार आप लिखेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा यहाँ पे B square zero to L, B square तो हो ही जाएगा, और यहाँ पे साइन साइन दो बार लिखेंगे, साइन स्क्वायर हो जाएगा, N pi x divided by L हो जाएगा, और इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। यहाँ पे डी एक्स लगाना मत भूलिएगा इस तरीके से। तो यहाँ पे बी स्क्वायर मैं लिखूंगा और यहाँ पे जीरो टू एल लिखूंगा। अब sine square n pi x by L को मैं ट्रिग्नोमेट्री यूज करूंगा और इसको लिख दूंगा वन माइनस कॉस और two n pi x by L और डिवाइडेड बाई टू। ये हमने ट्रिग्नोमेट्री यूज करके लिख दिया। अब ट्रिग्नोमेट्री कैसे यूज़ किया गया है इसको आप देख लीजिए, मैं बता देता हूँ। तो इसको कैसे यूज़ किया गया देखिए, तो आपको पता होगा कि कॉस टू थीटा जो होता है वो होता है one minus two sine square theta. मैं जल्दी थोड़ा करता हूँ। और टू साइन स्क्वायर थीटा क्या हो जाएगा, इसको इधर भेज दीजिए, तो ये हो जाएगा one minus cos two theta, ये हो जाएगा। तो sine square theta is equal to क्या हो जाएगा, one minus cos two theta by two. तो यही चीज़ तो हमने यूज़ किया है, sine square n pi x by L लिखा था, तो one minus cos two n pi x by two हो जाएगा यहाँ पे, n pi x by L by two, यही तो हमने लिखा है, सिंपल सी बात है। तो अब आगे सॉल्व करते हैं इसको। तो आगे ये पेज है मेरे पास, ये देखिए आप, तो यहाँ पे हो जाएगा बी स्क्वायर और ये टू को नीचे ले जाइए, तो B square by two, zero to L, और यहाँ पे मैं इसको ब्रैकेट में लिखूँ वन और minus cos two n pi x by L, और ये पूरे का डी एक्स हो जाएगा और ये वन। ये नॉर्मलाइजेशन की कंडीशन है कि प्रोबेबिलिटी वन के इक्वल होती है। अब बस हमें बी की वैल्यू यहाँ निकाल के पुट करनी है, बस मेरा सॉल्व हो चुका है, मतलब हम सबका सॉल्व हो चुका है। तो बी स्क्वायर बाई टू, अब यहाँ पर वन का इंटीग्रेशन क्या होता है आपको मालूम है, एक्स होता है वन का इंटीग्रेशन। तो मैं इस-, इसको लिखूंगा एक्स और लिमिट है जीरो टू एल। कॉस का इंटीग्रेशन होता है साइन, तो कॉस का तो हो जाएगा sine two n pi x by L, लेकिन ये जो है ये हमारा पूरा एक्स नहीं है तो इसका फर्दर होगा, तो फर्दर होगा तो मैं लिखूंगा इसको L divided by two pi two n pi, ये लिखूंगा।
फिर उसके बाद में यहाँ पे भी मैं लिमिट लगाना कैसे भूल सकता हूँ, इसको मैं ऐसा ब्रैकेट में लिखूंगा और यहाँ पे लिमिट कितनी होगी, जीरो टू एल, और ये क्लोज और इक्वल टू वन, ये हो जाएगा। तो यहाँ पे हो जाएगा बी स्क्वायर बाई टू, यहाँ पे हो जाएगा हमारा अपर लिमिट पे एल हो जाएगा, लोअर लिमिट पे जीरो हो जाएगा, तो एल ही लिखूंगा, माइनस, देखिए यहाँ पे रखिए आप, तो यहाँ पे एक्स के यहाँ पे आपको एल रखना है, तो एल रखेंगे तो एल से एल कैंसिल हो जाएगा, sine two n pi, sine two n pi की वैल्यू जीरो, अपर लिमिट पे जीरो हो चुका है, लोअर लिमिट पे जीरो रखेंगे एक्स के यहाँ पे जीरो, साइन जीरो की वैल्यू जीरो, तो ये पूरा का पूरा टर्म अपर और लिमिट दोनों पे जीरो हो चुका है, तो L minus zero is equal to N, यानी कि एल ही आएगा। तो अब क्या हो जाएगा, B square is equal to क्या हो जाएगा, वन, वन है तो ऊपर टू चला जाएगा, ये टू ऊपर चला जाएगा और ये एल नीचे आ जाएगा, तो बी इज इक्वल टू आ जाएगा कितना, under root two by L, ये आपका आ गया, B is equal to under root two by L. तो ये wave function का सोल्यूशन भी आपका आ गया। मैं लिख देता हूँ यहाँ पे साई इज इक्वल टू यहाँ पे under root two by L sine n pi x by L, ये आपका कुछ नहीं है, मैं पढ़ देता हूँ, psi equal to under root two by L sine n pi x by L. यहाँ पे आप साइन एन इसको लिख दीजिए, ज़्यादा बेहतर होगा, इसको कह दीजिए कोई भी इक्वेशन कह दीजिए, फाइव फोर जो भी मन करे, ये है इंपॉर्टेंट, ये है wave function का सोल्यूशन, इसको आप याद रखिएगा। अब हम लोग करेंगे wave function को प्लॉट, जो कि ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तो wave function को पता होना चाहिए क्या होता है, तभी प्लॉट कर पाएंगे। तो अब चलिए करते हैं प्लॉट। तो देखिए जब हम वन डी बॉक्स में wave function को प्लॉट करेंगे तो ये ग्राउंड स्टेट के लिए इस तरीके से wave function होगा, फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट के लिए इस तरह होगा, सेकंड के लिए इस तरीके से होगा। लेकिन कैसे, इसके लिए मैं आपको बताता हूँ कैसे करना है, और एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट है ये। तो सबसे पहले ग्राउंड स्टेट के लिए देखते हैं। तो what is the wave function, हमारा wave function क्या है, sine n is equal to under root two by L sine n pi x by L. What is L, L is the length of box, याद रखिएगा आप। तो अब हम वन के लिए, मतलब n is equal to one put करेंगे तो हमें क्या पता चलेगा, ग्राउंड स्टेट। क्या पता चलेगा, ग्राउंड स्टेट। तो psi one is equal to क्या हो जाएगा, under root two by L sine n की जगह पे वन रखेंगे तो हो जाएगा पाई एक्स बाई एल। अब देखिए हम देखेंगे wave function की मैक्सिमम वैल्यू कब होगी। तो मैक्सिमम वैल्यू साइन में कब होती है, जब साइन कित-, कितने के इक्वल होता है, नाइन्टी के, मतलब साइन वन होता है नाइन्टी के इक्वल होता है तब होता है मैक्सिमम वैल्यू। तो इससे हमें लेना देना नहीं क्योंकि ये हमारा कांस्टेंट है, तो इससे लेना देना है। तो फॉर मैक्सिमम वैल्यू के लिए क्या होती है, फॉर मैक्सिमम वैल्यू के लिए wave function क्या होता है, sine pi x by L, ये जो होना चाहिए ये हमारा साइन नाइन्टी के बराबर होना चाहिए, या फिर आप कह सकते हैं वन के बराबर होना चाहिए, ये आप कह सकते हैं। तो अब देखिए ये आप लिखिए वन या लिखिए अंडरस्टूड है, तो साइन साइन दोनों तरफ हट जाएगा, pi x by L is equal to pi by two हो जाएगा, पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा और एक्स इज इक्वल टू जो हो जाएगा एल बाई टू, मतलब एक्स एक्सिस की तरफ ही तो जा रहे थे, तो एक्स जो होना चाहिए वो एल बाई टू पे मैक्सिमम होना चाहिए, यानी कि बॉक्स के आधे पे एल बाई टू पे। तो आप देख सकते हैं वेव कुछ इस तरीके से बनेगा कि एल बाई टू पे मैक्सिमम है, इस तरीके से आपको प्लॉट करना है, इसके हेल्प से ऐसे करना है। तो आपको पता चल गया ग्राउंड स्टेट के लिए कैसे मैक्सिमम होगा। अब फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट के लिए भी आप समझ लीजिए। तो फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट के लिए आप क्या पुट करेंगे, टू पुट करेंगे। तो यहाँ पे हो जाएगा टू बाई एल, अभी मैं आपको दिखा देता हूँ, परेशान मत होइए। टू यहाँ पे पाई एक्स बाई एल हो जाएगा। देखिए एन की यहाँ पे टू रख दिया गया, बाकी wave function आपका सेम है। अब आप क्या करेंगे, फिर इसको मैक्सिमम दिखाइए। तो मैक्सिमम के लिए क्या होगा, नाइन्टी के बराबर होना चाहिए साइन, मैक्सिमम साइन नाइन्टी पे तो होता है, तो यहाँ पे साइन पाई बाई टू यानी नाइन्टी पे, साइन साइन हट जाएगा दोनों तरफ से, two pi x by L is equal to pi by two, pi से पाई कैंसिल हो जाएगा और एक्स इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, L by four, L by four पे मैक्सिमम होगा। तो देखिए इसको मैं यहाँ पे ये देखिए एल बाई टू था बीच में, एल बाई टू था, तो यहाँ पे एल बाई फोर हो जाएगा इतने पे ये, क्योंकि जीरो एल बाई सॉरी ये एल बाई फोर होगा, एल बाई फोर लिखा है, एल बाई टू, तो यहाँ क्या हो जाएगा थ्री एल बाई फोर। तो ये एल बाई फोर पे मैक्सिमम होगा और थ्री एल बाई फोर पे मैक्सिमम होगा, ये चीज़ है इसकी कंडीशन। तो इसका भी wave function हम लोग आसानी से ड्रॉ कर सकते हैं। ये है हमारा फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट। जब आप n is equal to two रखते हैं तो फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट आता है, फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट। अब मैं आपको सेकंड एक्साइटेड स्टेट के लिए भी सॉल्व करके बता ही देता हूं। तो उसके लिए आप क्या करेंगे, थ्री रखेंगे तो रूट टू बाई एल और साइन टू के जगह पे थ्री रख दीजिए, three pi x by L हो जाएगा और इसको आप मैक्सिमम कर दीजिए तो sine three pi x by L is equal to sine pi by two, sine sine remove हो जाएगा, three pi x by L is equal to pi by two, pi से पाई कैंसिल हो जाएगा, एक्स इज इक्वल टू हो जाएगा एल बाई सिक्स। तो एल बाई सिक्स के लिए यहाँ पे मैक्सिमम होगा, तो इसको आप ब्रेक करिए, ये एल बाई सिक्स ऐसे डॉट डॉट आप ब्रेक करते रहिए इस तरीके से। तो ये आपका कुछ इस तरीके से एल बाई सिक्स पे मैक्सिमम होगा। बहुत ही सिंपल है ये भी। तो ये आपने समझा कि कैसे wave function को प्लॉट किया जाता है, first excited state, second excited state, ground state के लिए इस तरीके से प्लॉट किया जाता है। और ये इसका mathematical reason, actual mathematical reason है। और ये वन डी बॉक्स का Problem क्या होता है ये भी आपको क्लियर होगा। तो इस वीडियो में इतना रखते हैं, आगे की वीडियोस में हम लोग कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। और यहाँ पे मैं बताना चाहूंगा क्वेश्चन किस तरीके से आते हैं। तो क्वेश्चन तो आपके इसी तरीके से आएंगे। देखिए wave function आपको दिया रहेगा तो कहेगा which one of the wave, wave function is correct for first excited state, ऐसा wave function आपको दिया रहेगा, मान लीजिए ऐसा ऐसा दे दिया गया तो कौन सा करेक्ट होगा, या फिर ये, ये करेक्ट होगा, कौन सा करेक्ट होगा, ऐसे दे दिया गया चार wave function, first excited state के लिए कौन सा करेक्ट होगा, तो आपने अगर पढ़ा होगा तो आप बता देंगे ये वाला करेक्ट होगा। इस तरीके से क्वेश्चन आ सकते हैं। I hope ये वीडियो आपको अच्छे से क्लियर होगा। इस वीडियो में इतना रखते हैं। वीडियो देखने के लिए thank you, thank you so much.